हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त RAJ LODHI और आज हम तीन मिनिस्ट्री कवर करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम ministry of housing and urban poverty alleviation की स्कीम देखेंगे और फिर हम ministry of commerce and industry की स्कीम देखेंगे और सबसे लास्ट में हम ministry of development of north eastern region की स्कीम देखेंगे, है ना। तो चलिए फिर देख लेते हैं। हम सबसे पहले ministry of housing and urban poverty and alleviation की स्कीम देखेंगे। इनमें जो सबसे पहली स्कीम है वो है Pradhan Mantri Awas Yojana, ठीक है। अब ये जो Pradhan Mantri Awas Yojana है इसके दो सेगमेंट हैं, एक ये ग्रामीण लोगों के लिए आई थी और एक अर्बन लोगों के लिए आई थी। फिलहाल में हम Pradhan Mantri Awas Yojana अर्बन वाली देख रहे हैं, जो ग्रामीण है वो हमने कल डिस्कस कर ली थी, ठीक है। तो जो Pradhan Mantri Awas Yojana अर्बन प्रोग्राम है इसमें गवर्नमेंट सोच रही है कि सभी के लिए 2022 तक पक्के मकान अवेलेबल करा दिए जाएँ, ठीक है। इसमें गवर्नमेंट जो अर्बन पुअर हैं, झुग्गी बस्तियों में रहते हैं, उनकी जो हाउसिंग रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करना चाह रही है। इसमें गवर्नमेंट चार चीज़ों पर फोकस किया गया है। सबसे पहले तो गवर्नमेंट ने इसमें टर्मिनोलॉजी की, आ, कई सारे लोगों को बेनिफिशियरी बताया है, जैसे कि आपके बीपीएल बिलो पॉवर्टी लाइन वाले हो गए, E W S economic weaker section हो गए, ऐसे लोग जिनकी आय 3 लाख रुपए तक होती है, एल आई जी मतलब लो इनकम ग्रुप हो गए जिनकी आय 3 से 6 लाख के बीच में कह सकते हैं आप, एम आई जी फर्स्ट में, मिडिल इनकम ग्रुप में 6 से 12 लाख वाले या 12 से 18 लाख वाले आ जाते हैं। अब इस स्कीम में गवर्नमेंट ने चार चीज़ों पर फोकस किया है। सबसे पहले तो इंस्टीट्यूट स्लम रीडेवलपमेंट। इसका मस-, इसका मतलब ये है कि जहाँ पे झुग्गी बस्तियाँ ऑलरेडी बनी हुई हैं, यदि आप उनको क्या, अ, यदि आप उनको जो झुग्गी बस्ती वाली जगह है वो ग्रांट में दे दें, ठीक है, जगह दे दी जाए और उस पर फिर से डेवलपमेंट कर दिया जाए, तो इससे घर भी मिल जाएगा और जो, जो प्रोग्राम है उसकी कॉस्ट भी निकल आएगी, है ना, ज़्यादा कॉस्टली नहीं पड़ेगा। तो सबसे पहला गवर्नमेंट का यही है, इन सीटू स्लम का रीडेवलपमेंट करना है और उसमें जो लैंड है उसको एज ए रिसोर्स यूज़ करना है, ठीक है। फिर इसके बाद जो दूसरी बात है उसमें गवर्नमेंट ने आ, इसमें मकान दिलाने के लिए, अफोर्डेबल हाउस दिलाने के लिए गवर्नमेंट क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी पे बात कर रही है। इसका मतलब ये हुआ कि आ, आप मकान बनाने के लिए बैंक से जो भी लोन ले रहे हैं तो उसमें गवर्नमेंट जो इंटरेस्ट है उसमें सबवेंशन दे रही है, है ना, आपकी जो क्रेडिट है उसमें सब्सिडी दे रही है। मान लीजिए आप 6 लाख रुपए लेते हैं 20 साल के लिए, है ना, तो फिर गवर्नमेंट इसमें आपको साढ़े छः परसेंट का इंटरेस्ट का सबवेंशन दे रही है 20 साल के लिए। तो इस तरीके से आपके 2.5 लाख रुपए बच जाएंगे लगभग, है ना। तो सभी के लिए अलग-अलग इसमें कर रखा है गवर्नमेंट ने कि यदि आप एम आई जी हैं, आपकी इनकम 6 से 12 लाख के बीच में है तो आप 9 लाख रुपए का लोन ले सकते हैं 4% इंटरेस्ट सबवेंशन पे, और 12 से 18 लाख यदि इनकम है तो आपको 9 लाख रुपए ढाई, आ, ढाई परसेंट का इंटरेस्ट सबवेंशन मिल जाएगा। तो इस तरीके से जैसे जैसे आपकी जो इनकम बढ़ रही है उस हिसाब से गवर्नमेंट का जो इंटरेस्ट सबवेंशन है वो कम होता जा रहा है, है ना। तो ये बात ध्यान रखिएगा। तीसरी बात यह है कि government affordable housing in partnership करना चाह रही है। इसका मतलब कि साझेदारी में आप मकान बनवा लो। तो गवर्नमेंट इसमें जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लोग हैं, ठीक है, तो उनको वन पॉइंट फाइव जीरो है ना, डेढ़ लाख रुपए तक की हेल्प करती है। और जो भी मकान बने जाएंगे है ना, उसमें थर्टी फाइव परसेंट गवर्नमेंट बोल रही है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को दे दिए जाएँ। और जो चौथी बात है subsidy for beneficiary led individual house construction है ना, कोई यदि इंडिविजुअल है और वो खुद से अपना घर का मकान बनाना चाह रहा है तो गवर्नमेंट फिर उसमें डेढ़ डेढ़ लाख रुपए की सब्सिडी दे दी दे देती है, है ना। तो ये था हमारा Pradhan Mantri Awas Yojana के बारे में। इसमें कुछ और बातें ये हैं कि जो सेंटर और स्टेट हैं ये दोनों मिलकर फंडिंग करेंगे इसके लिए, है ना। नॉर्मल फंडिंग पचहत्तर पच्चीस की है और जो स्पेशल कैटेगरी के स्टेट्स हैं उनको नाइन्टी टेन के रेशो में पैसा मिलेगा। मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट नाइन्टी परसेंट पैसा उठाएगी और टेन परसेंट जो मकान है, जो खर्च है वो आपका स्टेट गवर्नमेंट को देना होगा। इसके बाद ये जो मकान इशू किए जाएंगे ये घर की लेडी मेंबर है ना, वीमेन के नाम पे अलॉट किए जाएंगे। तो ये था हमारा Pradhan Mantri Awas Yojana के बारे में। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। अब हम ministry of commerce and industry की गवर्नमेंट स्कीम देखेंगे। इसमें सबसे पहली स्कीम startup India hub के बारे में है, ठीक है। Startup India hub के बारे में डिस्कस करने से पहले सबसे पहले हम startup India scheme देख लेते हैं। जो startup India scheme है इसका मकसद ये था कि गवर्नमेंट जो बिजनेस है और जो एंटरप्रेन्योरशिप है हमारी कंट्री में उसको बढ़ावा देना चाह रही थी। गवर्नमेंट हमारी कंट्री में एम्प्लॉयमेंट को बढ़ावा देना चाह रही थी। इसके लिए जो कॉरपोरेट हैं उनको शुरू करने के लिए गवर्नमेंट इनकरेज कर रही है, लोगों को लोन दे रही है, ठीक है, गाइडलाइन दे रही है और एक ऐसा इकोसिस्टम तैयार कर रही है ताकि जो एंटरप्रेन्योर हैं, बिजनेस हैं, इसको बढ़ावा मिल सके, ठीक है। इसके तहत लोगों को स्किल डेवलपमेंट की ट्रेनिंग भी दे दी जाती है। अब startup india मतलब कोई भी आप इंडस्ट्री सेट कर रहे हैं, कुछ भी एंटरप्रेन्योर बन रहे हैं, तो इसके लिए गवर्नमेंट कई सारे बेनिफिट आपको देती है, जिसमें सबसे पहली बात है ईजी प्रोसेस, है ना। गवर्नमेंट ने startup india के तहत सब चीज़ों को डिटेल कर रखा है, तो आ, आपको सारी जानकारी बहुत आसानी से मिल जाएगी, रजिस्ट्रेशन वगैरह सब आसानी से हो जाएगा, ईजी प्रोसेस है, ठीक है। दूसरी बात है इसमें सेल्फ सर्टिफिकेशन की। सेल्फ सर्टिफिकेशन की ये है कि जो आ, मतलब सेल्फ सर्टिफिकेशन में इसमें आपको कोई भी पर्यावरण कानून है तो उनको आत्म प्रमाणित करने की अनुमति दी गई है। इसका मतलब क्या हुआ कि मतलब जैसे आप कुछ भी बिजनेस सेट करेंगे, ठीक है, तो फिर उस पर एनवायरमेंटल लॉ के कारण कोई भी आपको उंगली कर सकता है। तो ऐसे में गवर्नमेंट इसमें सोच रही है कि आप सेल्फ अटेस्ट कर लो खुद को, है ना, सेल्फ सर्टिफाई कर लो, इसमें आपको ज़्यादा परेशान नहीं किया जाएगा। तीन वर्षों की अवधि तक कोई भी आपका निरीक्षण नहीं करेंगे, ठीक है। तीसरी बात यह है कि गवर्नमेंट टैक्स एग्जाम्पशन दे रही है, मतलब ये हुआ कि तीन साल तक जो भी वेरियस टाइप के टैक्स लग रहे हैं वो नहीं देने पड़ेंगे। पेटेंट का प्रोटेक्शन की बात की गई है, ठीक है। इसके बाद गवर्नमेंट इसमें फंड्स भी आपको अवेलेबल करा देगी और गवर्नमेंट ऐसा माहौल क्रिएट करती है कि जो एंटरप्रेन्योरशिप हैं और उनकी जो बेस्ट लर्निंग प्रैक्टिसेस हैं वो आजमाई जा सकें, है ना। तो ये था फिर हमारा startup india के बारे में। हमने बताया कि गवर्नमेंट इसमें जो स्टार्टअप हैं, बिजनेस हैं, एंटरप्रेन्योरशिप हैं, इसको बढ़ावा देने के लिए बहुत अच्छी अच्छी बातें कर रही है, ईजी प्रोसेस कर रही है, सेल्फ सर्टिफिकेशन की बात कर रही है, टैक्स छूट दे रही है, पेटेंट की सुरक्षा की बात कर रही है, फंड दे रही है, माहौल क्रिएट कर रही है, ठीक है। आज की हमारी जो स्कीम है startup India hub, ये ministry of commerce and industry के तहत आती है और इसमें गवर्नमेंट ने startup India वर्चुअल हब तैयार की है। क्या है ये? ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जिसमें जो सारे के सारे स्टेक होल्डर हैं, जैसे कि आपका एंटरप्रेन्योर है, है ना, और आपकी गवर्नमेंट बॉडी हैं, कॉरपोरेट हैं, एकेडमिक हैं, इंक्यूबेटर हैं, तो ये सारे के सारे सब लोग साथ में आ जाएँगे, इंगेज करेंगे और फिर जो बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं उनको अपनाई जाएंगी। इसमें गवर्नमेंट कोशिश कर रही है कि जो इन्फॉर्मेशन की एसिमेट्री है उसको शॉर्ट आउट किया जाए, है ना, ताकि सब तक बहुत आसानी से जो नॉलेज है, टूल है, एक्सपर्ट का गाइडेंस है वो मिल सके और हमारी कंट्री में जो स्टार्टअप हैं उनको बढ़ावा मिल सके। जो startup India hub है ये इन्वेस्ट इंडिया के तहत आता है, है ना। जो इन्वेस्ट इंडिया है ये आ, हमारी कंट्री में जो स्टार्टअप्स हैं उनको इन्वेस्टमेंट माहौल को प्रमोट और फैसिलिटेट करता है, है ना। तो ध्यान रखिएगा, ये था startup India hub के बारे में, है ना, और हमने startup India scheme भी डिस्कस की। चलिए आगे चलते हैं। अगली technology and innovation support centre T I S C के बारे में न्यूज़ है। तो जो डब्ल्यू आई पी ओ है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, तो ये TISC T I S C technology and innovation support centre हमारे पंजाब में इस्टेब्लिश कर रहा है, है ना। इंडिया का पहला technology and innovation support centre Punjab में स्टार्ट किया जा रहा है, डब्ल्यू आई पी ओ, ठीक है। इस बॉडी के तहत ये T I S C launch किया जा रहा है, स्टार्ट किया जा रहा है पंजाब में, ठीक है। अब जो सीपम है, cell for I P R promotion and management, तो वो हमारी कंट्री में ये जो नेटवर्क है डब्ल्यू पी ओ और जो टी I S C है, इसके बीच में जो अपना सीपम है वो एक मीडिएटर की तरह वर्क करेगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा। और अब ये जो technology and innovation support centre है, ये काम क्या करेंगे, तो हमारी कंट्री में जो इनोवेशन है और जो टेक्नोलॉजी है उसको सपोर्ट करते हैं। कहने का मतलब ये हुआ कि जो हाई क्वालिटी टेक्नोलॉजी की इंफॉर्मेशन होती है उससे जुड़ी हुई जो भी सर्विसेज हैं वो इस सेंटर के थ्रू जो एंटरप्रेन्योर हैं, स्टार्टअप्स हैं, उनको मिल जाएगी। और इसमें एक बात और भी की गई है कि जो उनके इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट हैं, ठीक है, उनको भी मैनेज करना बताया जाएगा, ठीक है। तो जो टिक्स सेंटर है, technology and innovation support centre, इधर से गवर्नमेंट दो काम करने वाली है। पहली बात तो ये है कि जो W P W I P O है उसने ये टिस्क सेंटर शुरू किया है, है ना, सीपा मीडिएटर की तरह काम कर रहा है। और इसमें हमारी कंट्री में जो टेक्नोलॉजी की इंफॉर्मेशन है, है ना, वहाँ तक गवर्नमेंट चाह रही है कि जो हमारी कंट्री के इनोवेटर हैं उनकी बहुत आसानी से वहाँ तक पहुँच हो जाए, है ना, वो अपने इनोवेटिव पोटेंशियल को पूरी तरीके से यूज़ कर पाएँ, तो उनको इस टाइप की जानकारियाँ दे दी जाती हैं और जो उनके I P R intellectual property right उसको भी मैनेज करना सिखाया जाता है। ठीक है, तो टिस्क सेंटर इस्टेब्लिश करने के लिए पंजाब में जो department of industrial policy and promotion है उसने पंजाब की state council of science tech उसके साथ टाई अप किया हुआ है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा technology and innovation support centre Punjab में स्टार्ट स्टार्ट किया जा रहा है, डब्ल्यू I P O help कर रहा है और सीपम जो कि हमारी कंट्री में I P R promotion management करता है, ये एक फोकल पॉइंट की तरह काम करेगा, एज ए मीडिएटर काम करेगा। और इसका टी I S C का काम मैंने बताया कि ये जो इनोवेशन है उसको प्रमोट करेंगे और I P R का मैनेजमेंट करना सिखाएंगे हमारे इनो जो वेटर हैं, है ना, उनके लिए। चलिए आगे चलते हैं। अगली जो स्कीम है वो creative India innovative India के बारे में है। तो ये जो स्कीम है ये I P R में अवेयरनेस फैलाने के लिए ये स्कीम लाई गई है, creative India innovative India. ठीक है, हमारी कंट्री में जो I P R policy आई थी 2016, उसके तहत I P R के बारे में, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए creative India innovative India programme launch किया गया है ना। तो ये जो प्रोग्राम है ये लॉन्च किया गया है सीपम के द्वारा, cell for I P R promotion and management. ठीक है, और ये किसके तहत वर्क करेगा, तो आपकी डी I P P जो कि मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के तहत आता है, ये उसके तहत वर्क करेगा, है ना। और सीपम इसको लॉन्च कर रहा है creative India innovative India. अब इसमें ये काम क्या करने वाले हैं, ये जो प्रोग्राम है creative India innovative India, तो इसमें गवर्नमेंट I P R की अवेयरनेस फैलाना चाह रही है स्टूडेंट, यूथ, ऑथर, है ना, जो भी वेरियस टाइप के प्रोफेशनल इन्वेंटर हैं उनके बारे में गवर्नमेंट चाह रही है कि इनमें I P R awareness फैलाए ताकि वो इंस्पायर हो कुछ नया क्रिएट करने के लिए, कुछ इनोवेट करें, क्रिएट करें और जो अपनी क्रिएशन है, है ना, उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करें। इसके बाद गवर्नमेंट एक काम और करना चाह रही है, इसमें गवर्नमेंट लगभग 4000 के लगभग में I P R awareness के वर्कशॉप और सेमिनार कंडक्ट करेगी, है ना। इसमें I P R जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उसकी ट्रेनिंग दी जाएगी, है ना, सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम चलाए जाएंगे और उनको इससे जुड़े हुए कंसर्न सारी बातें समझाई जाएंगी, है ना। तो ये था फिर हमारा creative India innovative India के बारे में, ध्यान रखिएगा। सीपम ने लॉन्च किया है और मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के डिपार्टमेंट ऑफ डी I P P के तहत ये काम करेगा। चलिए आगे चलते हैं। आगे e Biz project के बारे में बताया गया है। तो जो अपना ministry of commerce and industry है, इसके तहत डिपार्टमेंट ऑफ डी I P P आता है। तो ठीक है, इसने e Biz project launch किया है। ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, जो इन्वेस्टर हैं वो हमारी कंट्री में आते हैं, ठीक है, और हमारी कंट्री के इन्वेस्टर या जो फॉरेन इन्वेस्टर हैं, यदि वो हमारी कंट्री में कुछ भी नया लॉन्च करते हैं तो उन्हें काफ़ी सारी दिक्कत जाती है कि कहाँ पे पेपर सबमिट करना है, कहाँ से रूल्स रेगुलेशन होंगे, ठीक है, कौन गाइडलाइन सेट करेगा, है ना, और वेरियस जो बॉडी है एनवायरमेंटल क्लियरेंस लेने पड़ते हैं। तो इस टाइप से उनको आ, कुछ भी जो इनोवेशन है, एंटरप्रेन्योर है, बिजनेस है, उसको स्टार्टअप को कंटिन्यू करने के लिए बहुत सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो ये जो e Biz project लेके आए हैं, तो ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, 2013 में आया था और ये आ, क्या काम करेगा, ये इंटीग्रेटेड सर्विस प्रोजेक्ट है। मतलब जो भी वेरियस समस्याएँ हैं, है ना, जो एंटरप्रेन्योर हैं, ये उन सबको डील करेगा। तो ये मिशन मोड प्रोजेक्ट पे काम करता है और जो हमारा नेशनल ई गवर्नेंस प्लान है गवर्नमेंट, ये, ये उसको एक सर्व करता है। तो हमारी कंट्री में जो बिजनेस है, है ना, तो उस बिजनेस के एनवायरनमेंट को इम्प्रूव करने के लिए गवर्नमेंट e Biz project लेके आई है। इसमें जो भी बिजनेस सेक्टर है वो गवर्नमेंट से जुड़ी हुई जो भी जानकारियाँ हैं वो एफिशिएंटली जो भी सर्विसेज हैं वो इस ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू उनको मिल जाएंगी और इससे इन्वेस्टर फ्रेंडली बिजनेस एनवायरनमेंट बन जाएगा, है ना। तो ये था हमारा e Biz project के बारे में। ध्यान रखिएगा ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, DIPP के तहत ये आ रहा है और इसको इम्प्लीमेंट कौन करवा रहा है, तो जो इन्फोसिस टेक्नोलॉजी है उसने ये प्लेटफॉर्म बनाया है। तो इसमें जो गवर्नमेंट की जो भी वेरियस सर्विसेज हैं, ई गवर्नेंस प्लान चल रहा है उसको और सर्व कर रहे हैं और जो हमारी कंट्री में जो बिजनेस का माहौल है तो उससे जुड़े हुए जो भी वेरियस स्टेक होल्डर हैं, है ना, गवर्नमेंट की जो भी पॉलिसी है वो सारी की सारी इसमें आपको जानकारी मिल जाएगी, है ना। इंटीग्रेटेड सर्विस प्रोजेक्ट है, तो ये सब मिला के एक सिंगल जगह मिल जाएगा और इससे जो बिजनेस का माहौल है वो हमारी कंट्री में बढ़ जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। आगे merchandise export from India scheme MEIS के बारे में है। तो हमारी कंट्री में जो फॉरेन ट्रेड पॉलिसी आई थी 2015 से 20 और इसमें फिर हमारी कंट्री में जो एक्सपोर्ट है उसको बूस्ट करने की बात की गई है। तो इसके तहत ये स्कीम गवर्नमेंट लेके आई थी, ministry of commerce and industry है, तो वो ये स्कीम लेके आई थी merchandise export from India scheme. तो ध्यान रखिएगा ये एक एक्सपोर्ट प्रमोशन स्कीम है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लाई गई थी, ministry of commerce and industry के तहत ये आती है। और इसमें जो गवर्नमेंट है, जो हम जो कुछ भी हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं और यदि हमारी इंफ्रास्ट्रक्चरल इनएफिशिएंसी के जो रहती हैं तो उसके कारण जो एक्सपोर्ट है वो रिड्यूस हो जाता है, घट जाता है, उसका कॉस्ट ऑफ एक्सपोर्ट बढ़ जाता है, तो है ना, तो एक अच्छा माहौल नहीं बन पाता। तो ऐसे में जो भी इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको और ज़्यादा अच्छे करने की बात की गई है, है ना, ताकि जो हमारी कंट्री से एक्सपोर्ट हो रहा है वो कम से कम दाम में हो और इससे हमारे एक्सपोर्ट को एक्सपोर्ट कॉम्पिटिटिव हो जाए, है ना, और हाई एक्सपोर्ट हम कर पाएँ। तो यही था हमारा merchandise export India scheme के बारे में, ठीक है। ध्यान रखिएगा ministry of commerce and industry के तहत आ रहा है, एक्सपोर्ट प्रमोट करने के लिए स्कीम लाई गई थी। और इसमें मुद्दे का बात क्या है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चरल इनएफिशिएंसी होती है, है ना, जिसके कारण कॉस्ट बढ़ जाती है एक्सपोर्ट की, है ना, इसमें गुड्स और जो प्रोडक्ट जो प्रोडक्ट हैं, है ना, जिनकी कॉस्ट बढ़ जाती है एक्सपोर्ट करने में, तो गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर इनएफिशिएंसी जो है उनको कर्व करना चाह रही है, उनको जो कॉस्ट ऑफ एक्सपोर्ट है उसको कम करना चाह रही है। तो इस तरीके से गवर्नमेंट हमारी कंट्री में जो एक्सपोर्ट है इसको बढ़ावा देना चाह रही है, उसको और ज़्यादा कॉम्पिटिटिवनेस प्रोवाइड करना चाह रही है। तो ये था हमारा MEIS के बारे में, merchandise export from India scheme. चलिए आगे चलते हैं। अब हम ministry for development of north eastern region है ना, जो मिनिस्ट्री है नॉर्थ ईस्ट रीजन के डेवलपमेंट के लिए, उसकी स्कीम डिस्कस करेंगे। इसमें एक ही स्कीम दी गई है जिसका नाम है hill area development programme HADP। ठीक है, तो जो hill area development programme है ministry of DoNER north east region के लिए डेवलपमेंट के लिए जो मिनिस्ट्री है ये उसी के तहत आता है। और इसमें फोकस क्या किया गया है कि जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है वहाँ पर क्या है, जो टेरेन है वो डिफ़िकल्ट है, कुछ तो जो वहाँ की डिस्ट्रिक्ट हैं वो वैली रीजन में है और कुछ हिली रीजन में है। तो नोटिस में ये आया कि जो वैली रीजन की डिस्ट्रिक्ट हैं वो तो प्रॉपरली डेवलप हो गई, लेकिन जो हिल एरियाज हैं वहाँ की जो डिस्ट्रिक्ट हैं वो अंडर डेवलप्ड हैं, है ना, वहाँ पे डेवलपमेंट नहीं हुआ है। तो गवर्नमेंट ये जो प्रोग्राम लेके आई है इसके द्वारा गवर्नमेंट जो हिली एरिया की जो डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पे जो डेवलपमेंट में जो चैलेंजेस आ रहे हैं उनको एड्रेस करना चाह रही है। ठीक है, इसके लिए गवर्नमेंट दो चीज़ों पर फोकस कर रही है, टू फोल्ड अप्रोच लेके आई है गवर्नमेंट। ठीक है, इसमें एक तो ये है कि गवर्नमेंट इक्विटेबल डेवलपमेंट पे फोकस कर रही है, जो भी नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के जो हिली एरिया हैं तो वहाँ पे गवर्नमेंट इक्विटेबल डेवलपमेंट पे फोकस कर रही है ताकि जो सोसाइटी का वेरियस तबका है, जो ट्राइब्स हैं, है ना, उनका सभी का होलिस्टिक डेवलपमेंट हो सके। और दूसरी बात यह है कि गवर्नमेंट एक इंडेक्स लेके आई है, कंपोजिट डिस्ट्रिक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स, है ना, कंपोजिट डिस्ट्रिक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स। ये जो इंडेक्स है ये आपकी मिनिस्ट्री ऑफ डोनर के द्वारा ही लॉन्च किया गया है। और इसमें जो गवर्नमेंट है, जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है वहाँ के लिए जो इंटर रीजनल डिस्पैरिटी है इस इंडेक्स के द्वारा गवर्नमेंट कम करना चाह रही है जो डिस्पैरिटी है। इसके लिए गवर्नमेंट बेटर टारगेटिंग कर रही है स्कीम्स का, और गवर्नमेंट इस इंडेक्स के थ्रू एक बेंचमार्क, ये जो इंडेक्स है एक बेंचमार्क की तरह वर्क करेगा, जिससे जो गवर्नमेंट है वो पॉलिसी पे और अच्छे से फोकस कर पाएगी, उनको इम्प्लीमेंट कर पाएगी, उनकी बेटर टारगेटिंग कर पाएगी, ताकि जो इंटर रीजनल डिस्पैरिटी है उसको रिड्यूस किया जा सके, है ना। तो ये था हमारा hill area development programme के बारे में, मिनिस्ट्री ऑफ डोनर के द्वारा ये लाया गया था। और जो वैली एरिया है ना, जो घाटियों में जो डिस्ट्रिक्ट हैं और जो हिल एरिया हैं नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के, इनके डेवलपमेंट में जो डिस्पैरिटी थी गवर्नमेंट इसको कम करना चाह रही है। इसके लिए गवर्नमेंट दो चीज़ों पर ध्यान दे रही है। एक तो गवर्नमेंट फोकस कर रही है कि इक्विटेबल डेवलपमेंट करें, है ना, जो भी ट्राइब्स हैं, जो भी सोसाइटी का वेरियस तबका है, तो इसमें डिस्पैरिटी ना हो। और दूसरी बात, गवर्नमेंट इंडेक्स लेके आई है कंपोजिट डिस्ट्रिक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर इंडेक्स, और इस इंडेक्स एक बेंचमार्क की तरह वर्क करेगा और इससे फिर जो पॉलिसी है उनकी बेटर टारगेटिंग करेंगे ताकि जो इंटर रीजनल डिस्पैरिटी है उनको कम किया जा सके, है ना। चलिए आगे चलते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डिस्कशन। चलिए शुरू से देख लेते हैं आज हमने क्या क्या डिस्कस किया। सबसे पहले हमने ministry of housing and urban poverty alleviation की स्कीम देखी। इसमें हमने सबसे पहले Pradhan Mantri Awas Yojana के बारे में देखा था।
अर्बन के लिए। और हमने बताया था कि गवर्नमेंट जो स्लम में, झुग्गी बस्तियों में लोग रहते हैं उनको पक्का मकान दिलाने के लिए 2022 तक हाउसिंग फॉर ऑल चाह रही है। और उसके लिए गवर्नमेंट कई सारे प्रोग्राम कर रही थी कि झुग्गी बस्ती में ही आप जो ज़मीन है उसी जगह पक्का मकान बना दीजिए। क्रेडिट लिंक्ड सब्सिडी चला रही थी कि आप छः लाख रुपए ले लीजिए, छः लाख रुपए पे आपका गवर्नमेंट ढाई लाख रुपए तक का बीस साल के लिए लोन दिला रही थी और फिर उसमें इंटरेस्ट का सबवेंशन दे रही थी, है ना। और भी गवर्नमेंट वेरियस टाइप से पार्टनरशिप में चला रही थी। कोई इंडिविजुअल अपना मकान बनाना चाह रहा है तो उसमें भी गवर्नमेंट सब्सिडी दे रही थी डेढ़ लाख तक की। हमने बात की थी कि इसमें सेंटर और जो स्टेट है उनका शेयरिंग सेवेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव की है और जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट हैं उनमें जो रेशो है वो नाइन्टी टेन का है। फिर इसके बाद हमने ministry of commerce and industry की स्कीम डिस्कस की। इसमें सबसे जो पहला था, अब हमने startup india के बारे में बात की थी। हमने बताया था कि हमारी कंट्री में बिजनेस और जो एंटरप्रेन्योर हैं आ, उनको बढ़ावा देने के लिए गवर्नमेंट ऐसा माहौल बना रही है, ठीक है, उनको गाइडलाइन दे रही है, फंडिंग दे रही है, है ना। हमने बात की थी कि इसमें टैक्स एवेजन हो जाएगा आपको और सेल्फ सर्टिफिकेशन कर सकते हैं, ग्रांट दे दी जाएगी। तो इस तरीके से startup india के द्वारा गवर्नमेंट हमारे जो स्टार्टअप है उनको इनकरेज करना चाह रही है, बिजनेस माहौल को बढ़ाना चाह रही थी। फिर हमने इसके बाद startup India hub के बारे में डिस्कस किया था। तो हमने बात की थी कि ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है और इसमें जो गवर्नमेंट बॉडी हैं, कॉरपोरेट हैं, सभी लोग एक साथ आ जाएंगे, स्टेक होल्डर साथ में आ जाएंगे और जो भी इंफॉर्मेशन में असिमेट्री चल रही है उसको कर्व किया जाएगा, है ना, ताकि हमारी कंट्री में जो स्टार्टअप हैं उनको प्रमोट किया जा सके। फिर इसके बाद हमने technology and innovation support centre के बारे में बात की थी। हमने बोला था कि जो V W I P O है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन, वो हमारे इंडिया के पंजाब में T I S C technology innovation support centre खुल रहा है। इसमें मीडिएटर आपका सीपम था, है ना, ये एक फोकल पॉइंट की तरह काम करेगा हमारी कंट्री में। और हमने बताया था कि जो टी I S C है ये हमारी कंट्री में जो हाई क्वालिटी टेक्नोलॉजी की इंफॉर्मेशन है और उससे जुड़ी हुई जो सर्विसेज हैं वो हमारे जो इनोवेटर हैं उनको अवेल कराएगा, है ना, और उनमें जो इनोवेटिव पोटेंशियल छुपा हुआ है हमारे जो इनोवेटर में उसको और ज़्यादा यूटिलाइज़ कर पाएँ, इनेबल करेगा। इसके बाद ये I P R का जो कैसे प्रोटेक्शन करना है ये सारी बातें भी सिखाएगा। इसके बाद फिर हमने आगे creative India innovative India के बारे में बात की। हमने बात की थी कि ये भी सी पी सीपम ने लॉन्च किया है creative India innovative India, और इसमें क्रिएटिव इंडिया है ना, हमें कुछ अपना अलग से करना था, क्रिएट करना था, है। और इसके बाद गवर्नमेंट इस पे I P R पे भी फोकस कर रही थी कि लोगों को इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की ट्रेनिंग दी जाएगी, सेंसिटाइजेशन प्रोग्राम चलाए जाएंगे, है ना, ताकि लोगों में I P R के बारे में अवेयरनेस हो जाए। इसके लिए गवर्नमेंट चार हज़ार I P R awareness programme चलाने वाली थी।
इसके बाद हमने e Biz project discuss किया था। हमने बताया था कि ये भी एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है और जो भी एंटरप्रेन्योर हैं, इन्वेस्टर हैं हमारी कंट्री में, है ना, तो वो कोई भी स्टार्टअप शुरू करना चाह रहे हैं तो ये एक सिंगल पॉइंट की तरह काम करेगा, है ना। ये इंटीग्रेटेड सर्विस प्रोवाइड करेगा और इधर पे जो बिजनेस हैं, है ना, उनको जो इन्वेस्टर हैं उधर पे वो सिंगल पॉइंट पे उनको सारी जानकारी दे दी जाएगी। तो इस तरीके से जो हमारी कंट्री है उसमें बिजनेस का जो इन्वायरमेंट है उसको इम्प्रूव करने की बात की गई थी। इसके बाद फिर हमने merchandise export India scheme discuss की थी। हमने बोला था कि हमारी कंट्री में जो इंफ्रास्ट्रक्चर इनएफिशिएंसी रहती है, इसके कारण जो हमारा एक्सपोर्ट है वो कॉस्टली हो जाता है। तो हमारे एक्सपोर्ट को कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए, है ना, आ, ये स्कीम लाई गई थी और इसमें जो इंफ्रास्ट्रक्चर इनएफिशिएंसी थी उनको डील करने की बात की गई थी। फिर इसके बाद हमने आज सबसे लास्ट में बात की थी ministry of development of north eastern region की, है ना, जिसमें हमने स्कीम डिस्कस की थी hill area development programme. हमने बताया था कि जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है ऐसे में जो डिस्ट्रिक्ट हिल एरिया हम पढ़ते हैं उनमें डेवलपमेंट प्रॉपर हो, नहीं हो पाया है। तो इसके लिए जो ministry of north eastern region की मिनिस्ट्री थी ये स्कीम लेके आई थी hill area development programme, जिसमें गवर्नमेंट दो चीज़ों पर फोकस कर रही है, है ना। एक तो इक्विटेबल डेवलपमेंट पे फोकस किया गया है, सभी जो नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है वहाँ पे जो भी डिस्ट्रिक्ट हैं, ट्राइब्स हैं, सोसाइटी हैं, सभी को एक साथ इंक्लूसिव डेवलपमेंट की बात की गई है। और दूसरा एक इंडेक्स लेके आई थी government, composite district infrastructure index. तो गवर्नमेंट इस इंडेक्स के द्वारा एक बेंचमार्क सेट कर रही है, है ना, और फिर जो पॉलिसी है, स्कीम्स है, उनकी बेटर टारगेटिंग की जाएगी और इंटर इंट्रा रीजनल जो डिस्पैरिटी है उनको कम किया जाएगा, है ना। तो दोस्तों फिर ये था हमारा आज का डिस्कशन और आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you very much.